अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पे वेलकम कहती हूँ। तो आज जो हम टॉपिक इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो है Themes of Modern Literature, जिसके अंदर हम लोग modern poetry, modern drama और modern novel के ओवरऑल थीम्स को कवर करेंगे। और आपको पता है मॉडर्न टाइम पीरियड कौन सा टाइम पीरियड था? वो टाइम पीरियड जो कि 1900 से 1961 तक का टाइम पीरियड चल रहा है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताती चलूँ कि मैंने ऑलरेडी जो मॉडर्न टाइम पीरियड है, Modernism, what is modern age, what is Modernism and characteristics of Modernism के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी हुई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगी इस वीडियो को देखने से पहले आप वो वाली वीडियो देख लें ताकि आपको मॉडर्न टाइम पीरियड कैसा टाइम पीरियड है इसका बैकग्राउंड क्लियर हो सके और उसके बाद आप थीम्स को देखें तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा और ज़्यादा समझ आएगी। चलें आप स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। पहले बात करते हैं हम लोग थीम क्या है। देखिए थीम्स किसे कहते हैं, थीम कहते किसे हैं? थीम जो होता है ना बेसिकली सब्जेक्ट मैटर को कहते हैं, मेन आइडिया को कहते हैं, ऐसा आइडिया जो कि राइटर अपने वर्क के थ्रू रीडर को कन्वे करना चाहता है। और जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में जिसमें मैंने बताया what is Modernism, modern age क्या है, मॉडर्न पीरियड कहाँ से कहाँ तक चलता है, उसके फीचर्स क्या है, मैंने बताया ना, उसमें मैंने आपको बताया था कि जो मॉडर्न राइटर होते हैं वो अपने थीम्स के अबाउट बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होते हैं। इवन के for the sake of themes वो अपने प्लॉट को भी डिस्ट्रॉय करके रख देते हैं। इनकी कोई proper beginning, proper ending, proper middle नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इन्होंने अपना मेन जो पर्पज़ है वो थीम है, थीम रीडर तक कन्वे करना है। तो वो जो थीम है ना इसकी राइटिंग के अंदर, वो कौन से थीम्स हैं उनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे और ये थीम्स ऐसे थीम्स क्यों हैं वो भी डिस्कस करेंगे। पहली बात जो पहले इंपॉर्टेंट थीम्स हमारे पास सामने स्क्रीन पे शो हो रहे हैं वो है Loneliness, Alienation, Homelessness, Aimlessness, Hopelessness, No Family Unit, Loss of Centre, Communication Gap. कि आप देख सकते हैं सारे के सारे थीम जो स्क्रीन पे शो किए गए हैं सबके सब पैसिमिस्टिक हैं, ठीक है, डार्कर साइड ऑफ लाइफ दिखा रहे हैं, अगलीनेस ऑफ लाइफ दिखा रहे हैं, ठीक है, कि कितना बंदा अकेला है, तन्हा है, उसके पास घर नहीं है, सेंटर नहीं है, कोई मकसद नहीं है, कोई गोल नहीं है, कोई उम्मीद नहीं है, कोई फैमिली बॉन्डिंग नहीं है, फैमिली यूनिट नहीं है, ठीक है, सेंटर ही नहीं है कोई, ठीक है, रिलीजन क्या है, फेथ क्या है, बिलीफ क्या है, उसको पता ही नहीं है। Communication Gap बहुत ज़्यादा आ चुका हुआ है कि बात कैसे करनी है, आपकी कम्युनिकेशन में एरर आ चुका हुआ है। कब आया है ये सब कुछ सब Modern Literature में आया है। क्यों आया, वजह क्या थी? वजह थी वर्ल्ड वॉर। जी बिल्कुल, वर्ल्ड वॉर हुई थी इस टाइम पीरियड के अंदर, और जब वर्ल्ड वॉर हुई थी तो हर जगह पे डिके, डिस्ट्रक्शन हुआ था, ठीक है। जब डिके और डिस्ट्रक्शन हुआ था तो लोग जो है वो होपलेस होने लग पड़े थे, ठीक है। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा डेथ हो रही थी। जब बहुत ज़्यादा डेथ्स हुई ना तो डेथ्स के बाद जो है लोग फील करने लग पड़े थे जैसा कि गॉड एग्जिस्ट ही नहीं करता, ठीक है। इवन कि नित्शे कहता है गॉड is dead, ये नित्शे कहता है, ठीक है। नित्शे एक फिलोसफर है, जो उसकी फिलोसफी है वो भी इसी टाइम पीरियड पे बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी। अब इसके अलावा जो थीम्स हैं इस टाइम पीरियड के वो हैं Loss of faith, sex, frustration, economical problem, psychological disorder, conflict between illusion versus reality, no morality, no religious concept, rootlessness. अब ये भी थीम देख लें आप लोग कैसे हैं, पैसिमिस्टिक से थीम है, डार्कर से थीम है, जिसमें दिखाया गया कोई फेथ ही नहीं है, ठीक है। अब जो उसके बाद दिखाया गया फ्रस्ट्रेटेड हो गई सोसाइटी, सोसाइटी में क्या हो गया, अपर एंड लोअर क्लास का कॉन्सेप्ट क्रिएट हुआ हुआ था, इकोनॉमिकल प्रॉब्लम आ चुकी हुई हैं। इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स क्यों आई हैं? Due to world war. World war होती है, जब जंग होती है तो इकोनॉमी ऑलरेडी डिस्टर्ब होती ही होती है, ठीक है। तो ये एक मेन इवेंट था जो इस टाइम पीरियड पे हुआ था, वो था वर्ल्ड वॉर का। इसके अलावा जो दो इवेंट्स इंपॉर्टेंट थे वो थे कॉलोनियलिज्म का। कॉलोनियल टाइम पीरियड भी शुरू हुआ था इस टाइम पीरियड के अंदर। तो जब कॉलोनियलिज्म क्या होता है कि जब कॉलोनियल पावर यानी कि एक ऐसी पावर, ऐसी हुकूमत, यानी कि ऐसी क्लास जो जिसके पास पावर है, ऐसी कंट्री जिसके पास पावर है, जब वो आकर उस कंट्री के ऊपर हुकूमत कायम कर ले जिसके पास पावर नहीं है, तो उसको हम कहते हैं कॉलोनियलिज्म, ठीक है। फॉर एग्जांपल सब कॉन्टिनेंट की अगर हम हिस्ट्री को रिकॉल करें तो उस टाइम पीरियड पे क्या हुआ था कि सब कॉन्टिनेंट के ऊपर ब्रिटिशर्स ने आकर अपनी रूलिंग कायम कर ली थी, अपनी हुकूमत शुरू कर ली थी, ठीक है। हुकूमत करने के बाद उसने क्या कर दिया था, उसने जो वहाँ पे सब कॉन्टिनेंट में पाको हिंद रहते थे ना, इंडो मुस्लिम रहते थे, उनके ऊपर जो है ना उसने एक्सप्लॉइट किया था। किसने? ब्रिटिशर्स ने आकर। तो जो वो एक्सप्लॉयटेशन हो रही थी एक्चुअली वो क्या चल रहा था, वो कॉलोनियलिज्म का टाइम पीरियड चल रहा था, ठीक हो गया। और जिसने आके हुकूमत की वो कौन थे? कॉलोनाइजर, जिसके ऊपर हुकूमत की गई वो कॉलोनाइज्ड, ठीक है। और कॉलोनियलिज्म के इम्पैक्ट में क्या हुआ, माइग्रेशन हुई, लोगों ने एक जगह से दूसरी जगह जाना शुरू कर दिया, ठीक है। जब लोग माइग्रेट हो रहे थे इसी ड्यूरेशन में वॉर भी हुई, ठीक है। अब ये वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, माइग्रेशन और कॉलोनियलिज्म, ये तीन मेजर इम्पैक्ट है मॉडर्न राइटिंग के, ठीक है। इन तीन चीज़ों का, इन तीन हिस्टोरिकल इवेंट का बहुत ज़्यादा असर हुआ था मॉडर्न राइटिंग्स के ऊपर। और वही चीज़ हमें नज़र आ रही है कि लॉस ऑफ फेथ आ चुका था, ठीक है। सेक्स, ठीक है, सेक्स के बारे में बात करने लग पड़े थे, ये बड़े फ्रैंक हो गए थे अपनी राइटिंग के अंदर, ये bare and bleak language use करने लग पड़े थे, ठीक है। फ्रस्ट्रेशन, सोसाइटी से फ्रस्ट्रेशन फील करने लग पड़े थे, सोसाइटी के अंदर इतना ज़्यादा वो डिस्ट्रक्शन, डिके आ गया था, ठीक है, कि पैसिमिस्टिक हर जगह सोसाइटी फील हो रही थी। तो इसीलिए frustration, economical problem, psychological disorder लाजमी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। जो लोग थे वो साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब होने लग पड़े थे, उनके अंदर मेंटल जो थे ना वो बीमारियाँ आने लग पड़ी थी उनको, ठीक है, मेंटल इलनेस उनके अंदर आने लग पड़ी थी। लाइक एक कहते नहीं है हम लोग को फोबिया हो जाना, खौफ हो जाना, किसी ना किसी चीज़ का फोबिया हो जाता था उनको लोगों को। उनको था डर आवाज़, बॉम्ब की आवाज़ का, ठीक है, कि कहीं पे धमाका हो जाएगा अब, ठीक है, फिर से तबाहियाँ हो रही हैं, उनके बच्चे उनसे छिन गए, उनके जो माँ बाप थे वो छिन गए बच्चों के, ठीक है, डेथ डेथ डेथ। तो डेथ का क्या हुआ इम्पैक्ट, इम्पैक्ट क्या हुआ साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर, ठीक हो गया। इसके बाद दिखाया गया conflict between illusion versus reality. अब लोग जो थे ना उनको नज़र आ रहा था कि हाँ जी ये रियलिटी है और ये इल्यूजन है, कि ये धोखा है और ये सच है। लोग अब जो है ना वो रियलिस्टिक होने लग पड़े थे, अब वो इतना ज़्यादा इमेजिनेशन में नहीं जाते थे, ठीक है, इमेजिनेटिव नहीं रहते थे, अब वो जो था उनका मेन कंसर्न वो था रियलिज्म, ठीक है। मेन कंसर्न उनका रियलिस्टिक एटीट्यूड था कि अब हमने जो है ना रियलिस्टिक होकर सोचना है, रियलिस्टिक होकर देखना है, जो रियलिटी है लाइफ की उसको देखना है। और ये जो रियलिज्म का एलिमेंट है हम लोग को हर ड्रामाटिस्ट, हर नॉवल और हर पोइट की राइटिंग में भी नज़र आता है। उसके बाद नो मोरालिटी, कोई मोरालिटी नहीं रही थी, ठीक है। लोग जो है वल्गर हो गए थे, अब्यूजिव हो गए थे, सेक्सुअल अब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ करते थे वो लोग, ठीक है। तो मोरालिटी का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं रहा। कॉन्सेप्ट क्यों नहीं रहा? क्योंकि रिलीजन से दूर हो गए थे। जब आप सेंटर से हट जाओ, तब जब आप अपने मजहब को फॉलो ना करो तो क्या होता है, आपके अंदर कोई मोरालिटी बाकी रहती ही नहीं है, आप बिखर जाते हो। जैसा कि डब्ल्यू बी यीट्स ने कहा है, things fall apart centre can not hold the things fall apart centre can not hold, ठीक है। ये बताया गया इसमें, पता है चीज़ें बिखर गई हैं क्योंकि आपने सेंटर को ही नहीं पकड़ा, फैल्कन ने फैल्कन ने फैल्कनर को सुना ही नहीं, ठीक है। आपने प्रीचर्स को ही नहीं सुना, जो अपना रिलीजन आपने छोड़ दिया, मजहब से दूर हट गए, तो आप डिस्ट्रॉय हो गए, आपकी जो सोल थी वो सोल आपकी बैरन हो गई। और इस बैरननेस को हम लोग टी एस एलियट की राइटिंग में देखेंगे कि किस तरह उसने मेंशन किया कि इंसान की जो सोल है वो बैरन है, इंसान जो है वो एक मैकेनिकल रूटीन गुजार रहा है, रोबोट लाइक रूटीन गुजार रहा है, उसकी लाइफ में उसका कोई पर्पज़ ही नहीं है, ठीक है। रूटलेसनेस आ जाती है इंसान की लाइफ के अंदर। अब इसके अलावा कुछ थीम्स जो हैं इंपॉर्टेंट वो हैं इंडस्ट्रियल क्योस, क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुई तो इंडस्ट्रियल जो है ना हर जगह इंडस्ट्री इंडस्ट्री होने लग पड़ी थी। जब हर जगह इंडस्ट्री हुई थी तो क्या कंसर्न हो गया, कंसर्न मटीरियलिज्म हो गया, मटीरियलिस्टिक सोसाइटी बन गई। सोसाइटी जो थी उसकी अप्रोच मटीरियलिज्म की तरफ से लग गई, पैसा कमाना है, पैसा सब कुछ है, मनी इज़ एवरीथिंग, ठीक है। ह्यूमन के इमोशंस की केयर तक नहीं रही थी। डिसइंटीग्रेशन हो गई थी इसके अंदर, लैक ऑफ टॉलरेंस आ गया था लोगों के अंदर, लोगों के अंदर जो टॉलरेंस की सलाहियत थी वो खत्म हो चुकी हुई थी। टायरनी आ गई थी, हेटर्ड स्टार्ट हो गया था, लोगों ने स्ट्राइफ बहुत किया। निहिलिज्म का कॉन्सेप्ट इसके अंदर आया। निहिलिज्म जो उसमें कहता है गॉड एग्जिस्ट ही नहीं करता, अथॉरिटी को मानते नहीं है, ऑल अथॉरिटी जो है उनको रिजेक्ट कर देते हैं, वो निहिलिज्म होता है। Destruction हो गई, डिके हो गई। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की टेक्निक इंट्रोड्यूस करवाई गई। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस क्या होता है, ये कॉन्शियस होती है, थॉट, थॉट है ना, थॉट आप जब सोचते हो दिमाग के अंदर सोचते हो ना, तो वो लगातार जब आप सोचे जाते हो सोचे जाते हो सोचे जाते हो ना, वो क्या होता है, एक नदी बन जाती है। तो सोचो की नदी, ठीक है, सोचो की स्ट्रीम, तो उस चीज़ को क्या कहते हैं, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस, जिसके अंदर फॉर एग्जांपल मैं आपको पढ़ा रही हूँ और पढ़ाते हुए आपका ध्यान लेक्चर की बजाय कहाँ पे है, जी मैंने सुबह खाना खाया था, उसके बाद मैंने उसको मैसेज किया था, मैसेज करने के बाद उसका रिप्लाई आया था, रिप्लाई आने के बाद जो है मैं स्कूल में गया, स्कूल में से वापस आया, सो ऑन, जो आप माइंड में सोची जा रहे हो through and through through and through ना, वो क्या है, वो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस है, ठीक है। इसके अलावा इस टाइम पीरियड में जो एलिमेंट आया, जो इंपॉर्टेंट थीम था, वो था Marxism का, कि अपर एंड लोअर क्लास की बात की जाने लग पड़ी थी, ठीक है। और अपर एंड लोअर क्लास उसका एक्सप्लॉयटेशन दिखाई गई थी कि कैसे upper class through and through exploit करती है लोअर क्लास को, और जो लोअर क्लास है वो कितना स्ट्राइव कर रही है, कितना स्ट्रगल कर रही है अपनी आइडेंटिटी क्रिएट करने के लिए, लेकिन उसको फिर भी जो है अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा हार्श रियलिटीज़ देखनी पड़ रही हैं। Psychoanalysis, psychoanalysis अगेन जो है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस से लिंक्ड है और इसके अलावा इसमें इड, ईगो, सुपर ईगो की बात आ जाती है। और साइको एनालिसिस जो है जितने भी साइकोलॉजिकल एलिमेंट्स हैं जिसके अंदर हमारा एंगर, एग्रेशन, ठीक है, लव, इमोशन सब कुछ आ जाते हैं और ये सब कुछ जो है ना इन नॉवेल्स में हम लोग देखते हैं, डिस्कस किया गया है। Feminism जिसके अंदर वुमेन राइट की बात की जाए वो Feminism नॉवल होते हैं, जिसमें कहे कि ऑल मैन आर इक्वल, ठीक है, all women are equal to man, वो भी फेमिनिस्टिक नॉवल होते हैं, जिसके अंदर दिखाया गया कि फीमेल को एक्सप्लो-, एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, सब्जुगेट किया जा रहा है। ये सब कुछ भी हम देखते हैं Modern Novel के अंदर, modern drama के अंदर, modern poetry के अंदर प्रेजेंट है। Pessimism, Pessimism क्या होता है? जितने भी हमने ऊपर सारे के सारे थीम्स डिस्कस किए वो पैसिमिस्टिक थीम थे। Pessimism कहते हैं to show the ugly and darker side of life, ठीक है। तो ये Pessimism जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट थीम है, अ, पूरे लिटरेचर का, पूरे Modern Literature का। और throughout the Modern Literature हम ये देखते हैं कि Pessimism लाजमी प्रेजेंट है। बेशक वो रिलीजन से दूर की बात की जाए, बेशक वो डेथ की बात की जाए, Decay की बात की जाए, Destruction की बात की जाए, Hopelessness की बात की जाए, Aimlessness की बात की जाए, तो ये सब कुछ क्या है? ये सब कुछ एक्चुअली में Pessimism ही है। और Hemingway कहता है जो Modern generation है वो एक लॉस्ट जनरेशन है, which means कि Modern generation जो है वो एमलेस, होपलेस, ठीक है, डिजनरेटेड सब कुछ है, जो हमने ऊपर बातें की वो सब कुछ। तो यहाँ पे तो हो गए हमारे ओवरऑल सबके सब थीम डिस्कस। I hope कि आपको सबके सब थीम्स अच्छे से समझ लग गए होंगे। अब आप modern poetry पढ़ने बैठेंगे, modern drama पढ़ने बैठेंगे, modern novel पढ़ने बैठेंगे तो आप ईजीली इन एलिमेंट्स को ट्रेस आउट कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Please video को लाइक भी करिएगा, कम-, कमेंट भी करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और वीडियो को शेयर भी करिएगा। और अगर आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर ज़रूर दूंगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।